Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बना रहे हैं एक कबाब की रेसिपी जिसमें मैंने चीज़ और कॉर्न का यूज़ किया है। रेसिपी बड़ों को तो अच्छी लगेगी, साथ ही छोटे बच्चों को बहुत पसंद आएगी क्योंकि उनके फेवरेट इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ यूज़ किए हैं। तो रेसिपी को लास्ट तक देखिए और कैसी लगी आपको रेसिपी कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आइए बिना देर करे क्विकली शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है और बाउल में मैं डाल रही हूँ एक कप कॉर्न। इसको मैंने हल्का सा उबाल के क्रश कर लिया है। हाँ जी, आप इसे दरदरा पीस लीजिए, इसे बहुत पेस्ट नहीं करना है हमें, कॉर्न के पीसेस हमें इसमें दिखने चाहिए। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो आलू। इनको मैंने बॉईल करके ग्रेट कर लिया है ताकि इसमें थोड़ी सी भी गांठें ना पड़े। इसको आप डाल लीजिए बाउल में। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें एक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, बच्चे कम खाते हैं तो आप कम यूज़ कीजिए, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने थोड़ा सा डाला है Chili flex, क्योंकि ये बहुत तीखा नहीं होता है तो मैंने थोड़ा सा यूज़ किया है इसमें। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें एक हैंडफुल ऑफ धनिया, सॉरी I am sorry पुदीना। इसे मैंने पुदीना के पत्ते डाले हैं थोड़े से, आप डाल सकते हैं तीन से चार टेबल स्पून। ये मैंने डाला है थोड़ा सा जायत्री पाउडर, हाँ जी ये Mace का पाउडर है, इसको आप थोड़ा सा कूट लीजिए और डाल दीजिए। अब थोड़ा सा शुगर मैंने ऐड किया है। शुगर के बाद हम इसमें डाल रहे हैं एक टीस्पून काली मिर्च। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा Chat masala, लगभग एक टीस्पून। ये देखिए मैंने ऐड कर दिया है इसमें। इसके बाद हमने इसमें यूज़ करना है चीज़। चीज़ आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बच्चे अगर थोड़ा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मैंने एक तिहाई कप डाला है, मोज़रेला चीज़ है जो बेसिकली आप पिज़्ज़ा में भी यूज़ करते हैं, आप उसे ग्रेट करके इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा सा मिक्स हर्ब मैं डाल रही हूँ इसमें, जो मिक्स सीजनिंग आती है, वन टीस्पून के करीब आप इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा सा Garam masala, बिल्कुल मतलब हाफ टी स्पून से भी बल्कि कम यूज़ कीजिए, बिल्कुल ना, बिल्कुल ज़रा सा डालना है हमें। अब हमें थोड़ा सा डालना है हाफ टी स्पून करीब Ginger गार्लिक का पेस्ट, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है इस रेसिपी में। और अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक अब फिर से मैं बता रही हूँ आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग, जैसा भी आप खाना पसंद करते हैं। और अब सब डालने के बाद हमें इसे अच्छा सा एक मिक्स देना है, एक ऐसा मिक्स जिससे कि एक हमें सॉफ्ट डो की तरह इसे बनाना है। आप इसे हैंड मिक्स कर लीजिए या स्पैचुला से मिक्स कर लीजिए, बट एक सॉफ्ट डो की तरह आप इसको रेडी कर लीजिए।
ये देखिए, मैंने डो बना दिया है। अब मैं थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ इसमें लेमन जूस। हाँ जी, टेस्ट और फ्लेवर दोनों के लिए। कॉर्न के साथ एक अच्छा कॉम्बिनेशन जाता है, कॉर्न, Mint और लेमन। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा मक्की का आटा, दो से तीन टेबल स्पून। आपके पास अगर मक्की का आटा अवेलेबल नहीं है तो आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा ब्रेड क्रम यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी कुछ। अब अगर आप और हेल्दी बनाना चाहते हैं, आप थोड़ा सा ओट्स को भी हल्का सा ग्राइंड करके इसमें डाल के आप पी सकते हैं। एक हेल्दी वर्जन आप इस रेसिपी का बना सकते हैं। देखिए डो रेडी है। अब हमें इसे देना है एक कबाब की शेप। और देखिए डो कितना सॉफ्ट बना है, जितना डो सॉफ्ट रहेगा हमारे कबाब उतने ही टेस्टी बनेंगे। ये देखिए मैंने बना लिया है। हाथ पे थोड़ा सा पानी लगा लीजिए या ऑयल लगा लीजिए और इससे ऐसे राउंड शेप करके आप एक कबाब की शेप दे दीजिए। बच्चों को किसी और शेप में भी आप देना चाहते हैं तो आप कोई और शेप भी दे सकते हैं। कुकी कटर की मदद से भी आप एक अलग शेप बना के बच्चों को दे सकते हैं, जैसे भी बच्चे खाना पसंद करें। ये रेसिपी आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ शैलो फ्राई किया है, बहुत ही कम ऑयल में एक हेल्दी वर्जन मैंने इसका बनाया है। देखिए रेडी हो गए हैं बनके कबाब्स। अब इनकी, अब हम इसमें थोड़ा सा मैं इसमें डस्ट कर दे रही हूँ ये जो मक्की का आटा था, ताकि ये स्टिक ना हो जाए। ये देखिए मैंने थोड़ा सा ऊपर से ऐड कर दिया है इसको, ज़रा सा ही ऐड करना है बस, इसलिए कि थोड़ा सा ये स्टिक ना हो जाए, क्योंकि इसमें नमक ऐड हो गया है तो नमक डालने के बाद कोई भी चीज़ होती है वो थोड़ा सा पानी छोड़ना, रिलीज़ करना शुरू कर देती है। तो आइए तवा गरम कर लिया है मैंने, अच्छे से तवा गरम हो गया है। आँच को मीडियम रखिए। मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे ऑलिव ऑयल का, आप कोई भी refined oil, vegetable oil use कर सकते हैं। आप चाहें तो बच्चों को दे रहे हैं तो थोड़ा सा घी भी यूज़ कर सकते हैं, बटर यूज़ कर सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर लीजिए। मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने तवे पे एक एक कबाब को रख दिया है यहाँ पर। दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे शैलो फ्राई करना है। ये देखिए इसको इस तरह से पलट पलट के हमें दो या तीन मिनट बाद आप चेक कर लीजिए और अच्छे से इसे एक गोल्डन कलर आने तक, एक क्रंच आने तक आप इसे शैलो फ्राई करेंगे। बिल्कुल कम तेल में बनने वाली रेसिपी है, बहुत हेल्दी है। आजकल गर्मियां हैं तो बहुत ऑयली और स्पाइसी मन नहीं करता है, तो क्विक बनने वाली रेसिपी है। बच्चों की अब छुट्टियां शुरू हो गई है, समर वेकेशंस हैं, आप इवनिंग में उन्हें बना के दे सकते हैं, मॉर्निंग में नाश्ते में भी आप बना के दे सकते हैं। क्विकली बनने वाली रेसिपी है और चीज़ इसमें मैंने डाला है तो एक बहुत अच्छा टेस्ट आया है कबाब में, तो I am sure बच्चे खा के बहुत खुश होंगे। ये देखिए एक बहुत अच्छा गोल्डन कलर आ गया है, एक क्रंच भी आ गया है कबाब में, आप देख सकते हैं। मेरे कबाब लगभग बनकर तैयार हैं और अगर आप कैमरे में अच्छे से देख पा रहे हैं तो बहुत अच्छा एक क्रंच है इसमें और ये ऑलमोस्ट रेडी हो गई है।